पूरी तरह से दिल्ली पुलिस की गिरफ्त में आ चुका है और सुशील के अपराथ की डायरी परत दर परत धीरे ही सही लेकिन खोल रही और एक समाच का सुशील बेटा जिसकी कारस्तानी भयंकर जरायम से भरी धीरे-धीरे लोगों के सामने आ रही और ये देखकर सुनकर लोगों की आखे फटी की फटी रह जा रही पहले वो उलम्पियन था लेकिन अब वो जुर्म की दुनिया का बेताज बादशा है इसकी पोल अब खुल चुकी और अब पहलवान का बचना मुश्किल ही नामुम्किन है ऐसा इसलिए कहा जा रहा है कि दिल्ली पुलिस के पास सुशील कुमार की सारी अपराद की जन्रुकुंडली हाथ आ चुकी और अपराद की दुनिया का जुराज अब तक दबा हुआ था वो सब बेपरदा हो चुका है तभी तो अपराद को देखते हुए दिल्ली पुलिस सुशील कुमार पर मकोका लगाने जारे ये वो मकोका है जो एक शातिर अपराधी पर लगता है अब ये देश को इज़त दिलाने वाले एक संगठित अपराधी पर लगेगा सागर हत्याकांड में फसे ओलंपियन सुशील कुमार पर बड़े आक्शन की तैयारी दिल्ली पुलिस सुशील कुमार पर मकोका लगा सकती खबरों की माने तो पुलिस सुशील कुमार पर मकोका के तहत कारवाई करने की पूरी तैयारी रहे जानकारी देते चलें कि मकोका की कारवाई संगठित अपराध करने वालों पर होती कानून के जानकारों की माने तो अगर मकोका लगा तो सुशील कुमार को आसानी से जमानत नहीं मिल पाई मकोका के बाद उम्रकैद तक की सजा का प्रावधान दिली पुलिस की स्पेशल सेल ने राजधानी के टॉप गैंग्स्टर में शुमार काला जठेडी और नीरज ववाना के रिष्टों को लेकर सुशील कुमार की कुनली खंगालना शुरू कर दिया अभी जो खबर आ रही है उसके मताबिक पुलिस सुशील कुमार को हरिदवार ले जा रही जहां पर सागर हत्याकान का सबूत एकठा किया जाएगा फिर चारशीट दायर हो तो आप समझ सकते हैं कि कैसे एक देश की आखों का तारा बदनाब हो गया और अब सलाखों के पीछे आ चुका है और उसका जुर्व पूरी दुनिया के सामने देखना होगा कि कब पुलिस बड़ा एक्षन लेती है लेकिन फिलाल सुशील पर कानून का शिकंजा कस्ता जा रहा है